बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार, क्रंची और करारे से bread egg roll की recipe. और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ ये बहुत ही हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसमें अंडे और वेजिटेबल्स का इस्तेमाल किया है। तो बच्चों को बनाकर दीजिए एज ए इवनिंग snack या फिर आप उनको लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हो। बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची और अंदर से एकदम टेस्टी और मज़ेदार सी इस फिलिंग वाले bread egg roll को चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने छः उबले हुए अंडे लिए हैं। ये अंडे जो है वो छोटे हैं तो मैंने छः लिए हैं। अगर आपके पास बड़े वाले अंडे हो तो फिर आप चार भी ले सकते हो। तो सबसे पहले हम अंडों को इस तरह से एक ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहो तो इन अंडों को बारीक बारीक सा चॉप भी कर सकते हो, लेकिन इस तरह से ग्रेट करने से इनका जो लुक है वो अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैं सारे अंडों को इस तरह से कद्दूकश कर लूँगी। अब देखिए सारे अंडे ही मैंने यहाँ पर ग्रेट कर लिए हैं। तो अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं, एक प्याज, कैप्सिकम और कैरेट, इस तरह से बारीक बारीक सा चॉप कर लिया है। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया। इन दोनों को भी इस तरह से बारीक सा चॉप कर लिया है। आप अपनी पसंद के दूसरे वेजिटेबल्स जो आपको पसंद हो, जो आपके पास अवेलेबल हो, वो ऐड कर सकते हो। तीन ब्रेड स्लाइसेस के इस तरह से मैंने ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं, वो ऐड कर लेंगे। और इसी के साथ आधा टीस्पून गरम मसाला और एक टीस्पून मैं इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ और आधा टीस्पून इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड कर लीजिए और इसी के साथ एक टीस्पून ऑरिगेनो या फिर मिक्स्ड हर्ब सीजनिंग ऐड कर लीजिए। और यहाँ पर मैं दो से तीन tablespoon tomato sauce add कर रही हूँ। आप चाहो तो रेड चिली सॉस भी डाल सकते हो। तीन चौथाई चम्मच नमक ऐड कर लीजिए। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर डालेंगे इसमें और इन सारे मसालों को, इन सारी वेजिटेबल्स और अंडों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इसको हल्के हाथों से मिक्स कीजिएगा और अच्छी तरह से मिला दीजिए, मिक्स कर लीजिए। फिर उसके बाद हम इसके रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से ये सारा मिक्स अच्छी तरह से तैयार हो गया है। तो अब हम इसका थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरह से हाथों के बीच में इसको रोल बनाएंगे। देखिए इस तरह से रोल आप अपने पसंद के हिसाब से जितने बड़े या फिर छोटे आपके पास ब्रेड अवेलेबल हो उस हिसाब से बनाइएगा। तो यहाँ पर मेरे पास जो ब्रेड है वो थोड़ी सी बड़ी साइज़ की है, तो मैं इसलिए इसके बड़े रोल बना रही हूँ। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेकर हाथों में इस तरह से उसको थोड़ा सा प्रेस करते हुए रोल कर लीजिए। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है। अब देखिए यहाँ पर सारे ही रोल मैंने बना लिए हैं और इतने मिक्सचर में तकरीबन बारह रोल हमारे बनकर तैयार हुए हैं। थोड़ा सा मिक्सचर बचा है जिसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। तो यहाँ पर मैंने वाइट ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं और इन ब्रेड के स्लाइसेस के जो किनारे होते हैं हम उनको कट कर लेंगे।
देखिए इस तरह से ये ब्राउन वाला पार्ट कट करके अलग कर देंगे और इनके हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे, इनको फेंकिएगा नहीं। और अब इन ब्रेड को हम एक रोलिंग पिन की मदद से, बेलन की मदद से रोल कर लेंगे और इनको फ्लैट कर लेंगे। देखिए इस तरह से अब इसकी एक पतली सी शीट बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम एक egg roll लेकर इस तरह से ब्रेड के ऊपर रखेंगे और यहाँ पर मैंने एक अंडे को इस तरह से बीट कर लिया है। आप इसकी जगह पर पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो ये अंडे का मिक्स थोड़ा सा लेकर ब्रश की मदद से एक किनारे पर लगाएंगे ब्रेड के और इस तरह से लगाने के बाद अब हम ब्रेड को रोल करेंगे। तो एक साइड को उठाकर थोड़ा सा इसको टाइटली रोल कीजिएगा और किनारे पर लाने के बाद इसको थोड़ा सा प्रेस कर लीजिएगा और हाथों की मदद से इसको रोल कर लीजिए तो ये अच्छे से सील हो जाएगा। अब देखिए एक रोल बनकर तैयार हो गया है। तो हम दूसरे भी रोल इसी तरह से बना लेंगे, बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। एक और मैं आपको बनाकर बता देती हूँ। तो सबसे पहले ब्रेड के किनारों को इस तरह से कट कर लीजिए, उसके बाद इसको रोल कर लीजिए एक रोलिंग पिन की मदद से। और इसके लिए आप फ्रेश ब्रेड लीजिएगा तो बहुत आसानी से ये रोल हो जाएगा। अगर ब्रेड दो, एक दो दिन पुरानी हुई तो ये फिर रोल नहीं हो पाएगा, फट जाएगा। और फिर बनाकर रखी हुई अंडे की रोल को इस तरह से इसके ऊपर रख कर फेंटे हुए अंडे को इस तरह से ब्रश कर लीजिए एक साइड पर और इसको रोल कर लीजिए। तो थोड़ा सा टाइटली रोल करोगे तो ये स्टफिंग जो है वो बाहर नहीं आएगी। और जो किनारे यहाँ पर खाली दिख रहे हैं तो थोड़ा हमारा जो मिक्स बच गया था उसमें से थोड़ा सा मिक्स लेकर हम इस तरह से लगा देंगे तो ये दिखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। देखिए इस तरह से कितना अच्छा इसका लुक आया। थोड़ा सा प्रेस कर लीजिए और इसी तरह से हमें सारे ही बनाकर तैयार कर लेने हैं। और देखिए यहाँ पर तकरीबन 12 रोल मैंने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिए जो कि बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो अब चलिए हम इनको सेक लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक ग्रिल पैन लिया है, इसमें मैं एक से दो टेबलस्पून की जितना मक्खन ऐड कर रही हूँ। आप इसकी जगह पर ऑयल या फिर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो बटर को पहले अच्छी तरह से स्प्रेड कर लीजिए और ये जो रोल हमने बना कर रखे हुए थे वो एक एक करके इसके ऊपर इस तरह से रख दीजिए। आप यहाँ पर नॉर्मल तवा या फिर पैन का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो इस तरह से रखकर हम इनको लो फ्लेम पर ही कुछ देर के लिए सिकने देंगे, जिससे कि ये एक साइड से बहुत अच्छे से क्रिस्पी और करारे हो जाएंगे और इन पर बहुत अच्छे से ग्रिल मार्क्स भी आ जाएंगे। तो तकरीबन तीन से चार मिनट तक इनको लो फ्लेम पर सिकने दीजिए। फिर इसके बाद हम इनकी साइडों को चेंज कर लेंगे। देखिए एक तरफ से बहुत अच्छे से इस पर मार्क्स आ गए हैं और बहुत ही क्रिस्पी बन गया है। तो इसी तरह से हम इनकी साइडों को चेंज करते हुए लो फ्लेम पर ही सेक लेंगे जब तक इन पर हर तरफ से अच्छे से ग्रिल मार्क्स नहीं आ जाते। और ये बहुत ही आसानी के साथ बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी होने के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसमें वेजिटेबल्स का इस्तेमाल किया है, अंडों का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो इसमें चिकन भी ऐड कर सकते हो, चिकन की फीलिंग भी कर सकते हो। बच्चों को आप ब्रेकफास्ट में या फिर लंच बॉक्स में बना कर दीजिए, बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, क्योंकि ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची होता है ब्रेड की वजह से और अंदर से बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी सी इसकी फिलिंग है। आप यहाँ पर वाइट ब्रेड की जगह पर ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल भी कर सकते हो। और जो भी वेजिटेबल्स आपको पसंद हो, जो भी वेजिटेबल्स आपके पास अवेलेबल हो घर में, वो आप ऐड कर सकते हो। और शाम की छोटी मोटी भूख के लिए आप इसको बहुत ही आसानी के साथ बहुत ही झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हो।
अब देखिए सारे ही मैंने बना लिए हैं बहुत ही आसानी के साथ और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, क्रंची और मज़ेदार से ये snacks बनकर तैयार होते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो ट्राई एक बार ज़रूर कीजिएगा इस आसान सी और मज़ेदार सी और हेल्दी सी recipe को, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी और आप इसको कब ट्राई कर रहे हो। और अगर recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।